दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है desh rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा के अंदर विधानसभा चुनाव है। चुनाव को लेकर के तैयारियां बड़े जोरों पर हैं। आज चुनाव आयोग ने भी आज और कल यानी कि सोमवार और मंगलवार को हरियाणा का दौरा किया, चंडीगढ़ में आए, तैयारियों का जायजा लिया, इसके साथ साथ तमाम राजनीतिक दलों से भी मिले। अब चुनाव आयोग की अगर जो तैयारियों को देखें तो आप फिर मान लें कि आने वाले दिनों में कभी भी चुनाव का ऐलान हो जाएगा। तो ये तैयारियां तो चुनाव आयोग की होती हैं। एक तैयारी होती है चुनाव लड़ने वाली राजनीतिक पार्टियों की, कि पॉलिटिकल पार्टीज को देखना होता है कि उनके कौन से कैंडिडेट हों, कौन से क्षेत्र में कौन से नेता को उतारा जाए, कौन से नेता के साथ कौन सा समीकरण जुड़ता है, ये सब कुछ हुआ करता है। इन सबसे अलग हटकर के एक तैयारी राजनेताओं की भी होती है। वो राजनेता जो पहुंचे हुए राजनेता हो गए, जिनको बड़ा नेता माना जाता है, वो अपने समर्थकों को एडजस्ट करते हैं कि जो उनके वर्कर हैं, उनके समर्थक हैं, उनके शुभचिंतक हैं, उनके प्रशंसक हैं, उनके चाहने वाले हैं, उनको किस प्रकार से एडजस्ट किया जाए चुनावी बेला के अंदर, चुनावी समर में। तमाम राजनेता, चाहे वो कोई भी पार्टी है, चाहे वो कांग्रेस है, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी है, चाहे वो इनेलो, जेजेपी, आप, तमाम राजनीतिक पार्टियां, उनके अंदर जो नेता होते हैं उनका प्रयास होता है कि अपने समर्थकों को चुनाव के अंदर टिकट दिला करके उनको मैदान में ले आएं। और मैं आपसे आज बात कर रहा हूं एक ऐसे ही मुद्दे को लेकर, एक ऐसे ही मसले को लेकर। और मुद्दा है कि हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री Manohar Lal, और मुख्यमंत्री Manohar Lal जब थे, पूर्व मुख्यमंत्री Manohar Lal, उनकी टीम के दो नेता, दो लोग, उनकी टीम के वो दो लोग जो पहले कभी शोभा बना करते थे चंडीगढ़ की राज मुख्यमंत्री के निवास की और उसके साथ साथ सचिवालय की, वो नेता चुनाव की तैयारी में है। वो जो नेता चुनाव की तैयारी में है वो एक है गुरुग्राम जिले में और दूसरे हैं रेवाड़ी जिले में। एक नेता की तैयारी गुरुग्राम से लेकर के है, जिला गुरुग्राम से, और दूसरे की जिला रेवाड़ी से। जो गुरुग्राम से तैयारी कर रहे हैं उनका निशाना बादशाहपुर विधानसभा सीट पर है, और जो रेवाड़ी जिले में तैयारी कर रहे हैं उनका निशाना कोसली विधानसभा को लेकर के है। हालांकि नेता तो और भी हैं जो मुख्यमंत्री कार्यालय से, मुख्यमंत्री निवास से निकल करके आए, फरीदाबाद में भी हैं वो नेता, करनाल में भी हैं वो, हिसार में भी हैं, लेकिन अभी मैं आपसे बात करने चला हूं दोनों यदुवंशी नेताओं की, यादव अहीर नेताओं की। वो नेता जो पहली बार चुनाव मैदान में आने की तैयारी में है, और बिना पहेलियां बुझाए मैं आपको बता दूं वो दोनों लोग हैं। एक तो jawahar yadav, जो मुख्यमंत्री के राजनीतिक सचिव, मुख्यमंत्री के राजनीतिक सलाहकार रहे। इनकी एक बार मुख्यमंत्री कार्यालय में, मुख्यमंत्री निवास में एंट्री हुई मनोहर पार्ट वन की सरकार में। उसके बाद में जो भी हुआ, कुछ ऐसा हुआ कि उनको रुखसत होना पड़ा और फिर वो चेयरमैन हुए हरियाणा हाउसिंग बोर्ड के। उसके बाद उनकी फिर दोबारा एंट्री हुई मुख्यमंत्री निवास के अंदर और फिर मुख्यमंत्री निवास से बाहर निकल करके चर्चा चली कि वो संगठन में नेता बनेंगे, महामंत्री बनेंगे, क्या बनेंगे, लेकिन अब वो कैंडिडेट बने हुए हैं, वो हैं jawahar yadav. और दूसरे हैं अभिमन्यु, अभिमन्यु यादव हैं। अभिमन्यु भी लिखते नहीं लेकिन हैं अभिमन्यु, उनका नाम जो है वो यदुवंशी हैं, वो भी अहीर हैं, राव साहब हैं वो भी। और अभिमन्यु तैयारी कर रहे हैं रेवाड़ी की कोसली विधानसभा से। अभिमन्यु लंबे समय तक ओएसडी रहे हैं Manohar Lal जी के और वो कुछ समय नायब सिंह सैनी के साथ भी रहे। अब इन दोनों नेताओं में समानताएं क्या हैं? दोनों नेताओं में समानता ये है कि एक तो दोनों यदुवंशी हैं, दूसरे ये है कि दोनों मुख्यमंत्री कार्यालय, मुख्यमंत्री निवास से निकले हुए हैं, तीसरे कि दोनों ही नेता Manohar Lal जी के बिल्कुल नवरत्नों में शामिल हैं, उनके बहुत नजदीक रहे हैं। और इनके अंदर एक सिमिलरिटी और है दोस्तों, चौथी सिमिलरिटी, चौथी सिमिलरिटी, चौथी समानता ये है कि इन दोनों के सामने नजर तरेर करके खड़े हुए हैं Rao Inderjit Singh. अब आपको मैं पूरा इनका विस्तार से बताता हूं कि आखिर है क्या। jawahar yadav मुख्यमंत्री Manohar Lal के बहुत खास हैं। ये आप इसको ये मान लें कि ये सार्वभौमिक सत्य है, सार्वभौमिक सत्य है, अटल सत्य जिसे कह सकते हैं कि jawahar yadav Manohar Lal जी के बिल्कुल नयन तारा हैं, उनके बहुत चहेते हैं। jawahar yadav इतने चहेते हैं कि एक बार जब वो पहले मुख्यमंत्री निवास और मुख्यमंत्री कार्यालय में थे तो उन पर कुछ आरोप लग गए थे। आरोप लगने के बाद वो उनकी एंट्री वहां से बंद हुई और उनको फिर मुख्य धारा में रखने के लिए चेयरमैन बनाया गया हरियाणा स्तर का। जब वो सब खत्म हुआ और मनोहर पार्ट टू की सरकार आई, वो आरोप जो दाग लगाने की कोशिश थी या वो सच था या झूठ था, हम उसमें नहीं जाएंगे। वो आरोप मुक्त हुए या नहीं हुए हम वहां भी नहीं जा रहे, लेकिन ये जरूर बता रहे हैं कि उनकी फिर मनोहर पार्ट टू की सरकार में फिर से सीएम रेजिडेंस में एंट्री हुई और अब वो उसके बाद जब निकल करके आए तो उनका नाम चला प्रदेश महामंत्री के लिए। बात वहां बनी नहीं, आजकल बादशाहपुर तैयारी कर रहे हैं। अगर मैं आपको बताता चलूं तो jawahar yadav मूलतः दिल्ली के हैं। दिल्ली के अंदर एक गांव आता है खैरा, और खैरा के हैं jawahar yadav, यानी कि वो बादशाहपुर का उनका मूलतः कोई गांव नहीं है, लेकिन उनकी तैयारी बादशाहपुर से है, बादशाहपुर विधानसभा क्षेत्र से। अगर मैं ये कह दूं कि गुरुग्राम की सबसे सेफ सीट भारतीय जनता पार्टी के लिए बादशाहपुर है। अभी हाल ही में जो लोकसभा का चुनाव हुआ, उस लोकसभा चुनाव में Rao Inderjit Singh बादशाहपुर विधानसभा क्षेत्र से एक लाख से भी ज़्यादा वोटों से जीत करके निकले, एक लाख से भी ज़्यादा वोटों से चुनाव जीते।
और माने कि बादशाहपुर के अंदर जिस प्रकार का समीकरण सारा बनता है, वहाँ जो मतदाता हैं, वहाँ पर जो सोसाइटीज़ हैं, वो सब मिला करके कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए फील गुड वाला है। इस बादशाहपुर विधानसभा सीट पर jawahar yadav लंबे समय से घूम रहे हैं, चुनाव प्रचार कर रहे हैं। वहाँ पर उनके इश्तहार, पर्चे, बोर्ड, बैनर, झंडे, डंडे ये सब आपको लगे दिख जाएंगे। jawahar yadav की पैरवी करने के लिए Manohar Lal जी हैं। ये मैंने आपको पहले ही बताया कि ये सार्वभौमिक सत्य है कि jawahar yadav बहुत नज़दीक हैं Manohar Lal जी के, और जब वो चुनाव की तैयारी में हैं तो फिर उनको निश्चित रूप से साथ मिलेगा Manohar Lal जी का। Manohar Lal जी का साथ मिलेगा तो फिर थोड़ा बहुत साथ तो नायब सैनी का भी जरूर मिलेगा। नायब सिंह सैनी भी थोड़ा बहुत समर्थन तो जरूर करेंगे। Manohar Lal जी का साथ मिलेगा तो फिर आप मान लें संगठन का भी साथ जरूर मिलेगा। यानी कि जो कहते हैं कि सब में समाया, तो मनोहर तो सब में समाये हैं। मनोहर हरियाणा के भारतीय जनता पार्टी के भले ही वो ऑन द स्क्रीन हो या ऑफ द बीट हो, यानी कि वो पर्दे पर उनकी कितनी भूमिका दिखाई दे या ना दे, लेकिन ऑफ द बीट यानी कि पर्दे के पीछे Manohar Lal की भूमिका कोई नकार नहीं सकता। इस लिहाज से मैं कह रहा हूं। और अगर बात आ जाती है कि jawahar yadav के सामने कौन, तो jawahar yadav के सामने जो टिकट की इच्छा रखने वाले हैं भारतीय जनता पार्टी से, उनमें एक नाम Rao Inderjit Singh की बेटी आरती राव का भी है, शूटर बेटी का। राव साहब यानी कि राजा साहब की नज़र बादशाहपुर विधानसभा सीट पर सबसे पहले नंबर पर है और उनकी सोच में है कि आरती राव के लिए ये सेफ सीट हो सकती है। और राजनीतिक सोर्स ये बताते हैं कि Rao Inderjit Singh के परिवार में टिकट मिलने को लेकर भाजपा में ऊपर काफ़ी हद तक सहमति है। भाजपा आलाकमान के अंदर, भाजपा की प्रदेश इकाई में, चाहे वो अमित शाह से लेकर मोदी तक और फिर पार्टी के चुनाव प्रभारी से लेकर प्रदेश प्रभारी तक, सब में कहीं ना कहीं इस बात की सहमति है कि राव इंद्रजीत को नाराज़ नहीं करना, इसलिए एक सीट आरती राव के लिए लगभग आप मान करके चलें कि वो तय है। क्या वो बादशाहपुर है? अब देखना ये होगा। अगर बादशाहपुर नहीं है तो कौन सी है, चर्चा आपसे करूंगा अभी वो भी। बादशाहपुर में और भी नेता द लाइन में है, राव नरवीर सिंह लाइन में है, 2014 के विधायक, 2014 की मनोहर पार्ट वन के सरकार के वजीर राव नरवीर सिंह पूरे डंके की चोट पर कह रहे हैं कि अगर मैं चुनाव को मुझे टिकट नहीं मिला, यानी कि भाजपा ने उनको कैंडिडेट नहीं बनाया, तो होडल से लेकर नांगल चौधरी तक भारतीय जनता पार्टी की स्थिति जो होगी वो देखने लायक होगी। ये चेतावनी भी है और चुनौती भी है और गुजारिश भी है और धमकी भी है, आप कुछ भी मान लें इसे। राव नरवीर सिंह कह रहे हैं कि मेरा पूरा हक है और मुझे वहां पे टिकट दिया जाए। पूरा चुनाव प्रचार कर रहे हैं, पूरे जोर शोर से लगे हुए हैं। राव नरवीर सिंह का अगर टिकट कट जाता है तो आप मान करके चलें को मैदान में होंगे वो।
इसलिए राव नरवीर सिंह का नाम आप गंभीरता से इसलिए लिया जाएगा क्योंकि वो विनिंग कैंडिडेट में भी हैं। एक jawahar yadav के सामने दूसरी चुनौती राव नरवीर सिंह, तीसरी चुनौती मनीष यादव। मनीष यादव भी तैयारी में है। 2019 के चुनाव में मनीष यादव को टिकट मिला था। उस समय के जो भारतीय जनता पार्टी के संगठन मंत्री थे उनके बड़े नज़दीक माने जाते थे, भट्ट साहब के नज़दीक माने जाते हैं, माने जाते थे मनीष यादव। भारतीय जनता युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष थे। युवा खाते में, युवा कोटे में उनको टिकट मिला। सेकंड नंबर पर है, दूसरे नंबर पर चुनाव तो हार गए लेकिन अपना सिक्का खूब जमवाया। और बादशाहपुर विधानसभा सीट से मनीष यादव की दावेदारी अब भी है। इसके अलावा और भी बहुत नाम हो सकते हैं लेकिन ये प्रमुख नाम है। jawahar yadav, नरवीर यादव, मनीष यादव। jawahar yadav वहां पर अगर मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री Manohar Lal के चहेते हैं तो उनके सामने जो टिकट की चुनौती जो बने हुए हैं वो भी तीनों राव साहब हैं। Aarti Rao number one, Rao Narveer Singh number two और मनीष यादव नंबर तीन, यानी कि jawahar yadav के सामने एक से बड़े एक तीन चुनौतियां। इसलिए मैंने आपसे कहा कि ये मनोहर के महारथी हैं दो, jawahar yadav और दूसरे अभिमन्यु, अभिमन्यु राव। jawahar yadav का तो मैंने आपको बता दिया कि तीन चुनौतियां उनके सामने हैं। दिल्ली के खैरा गांव के रहने वाले हैं, बादशाहपुर से विधानसभा टिकट की ट्राई है, मुख्यमंत्री निवास कार्यालय में हनक दिखाने के बाद चुनाव मैदान में है। क्या होगा समय बताएगा, टिकट में बाजी मारेंगे या बाजी चूक जाएंगे ये समय बताएगा, लेकिन पहले महारथी की मैंने बारे में आपको बताया। दूसरे हैं अभिमन्यु। अभिमन्यु आजकल कोसली में लगे हुए हैं। रेवाड़ी जिले की विधानसभा सीट कोसली, आजकल वहां से लक्ष्मण यादव विधायक हैं भारतीय जनता पार्टी के। Rao Inderjit Singh के नवरत्नों में शामिल रहे हैं लक्ष्मण यादव। कोसली विधानसभा सीट दोस्तों दूसरी है जिस पर Rao Inderjit Singh की नजर है। वो कहते हैं कि अगर बादशाहपुर नहीं तो फिर कोसली। मैं आपको बताता चलूं कि कोसली विधानसभा सीट में पिछला जो चुनाव हुआ था 2019 का लोकसभा का, पिछहत्तर हजार से ज्यादा वोटों से भारतीय जनता पार्टी यहां पर आगे रही थी कोसली में। और अब जो 2024 का लोकसभा चुनाव हुआ इसके अंदर भारतीय जनता पार्टी दो वोट से पीछे रह गई, यानी कि पिछहत्तर हजार प्लस दो वोट और जोड़ लीजिए, जो भाजपा का नुकसान हुआ। अब कोसली विधानसभा सीट बहुत जरूरी है, लक्ष्मण यादव वहां पर हैं। और आपको मैं एक बात बताता चलूं कि पिछले दिनों एक बार बात चली थी तो आरती राव ने अपने पिता के समर्थक कई नेताओं से कहा था कि अब आपका आराम करने का समय आ रहा है। क्या उस श्रेणी में लक्ष्मण यादव भी हो सकते हैं? और दूसरी तरफ मैं आपसे आ रहा हूं अभिमन्यु को लेकर के। अभिमन्यु ओएसडी रहे हैं मुख्यमंत्री Manohar Lal के पूरे तब तक जब तक वो सीएम रहे। साए की तरह वो Manohar Lal जी के साथ रहा करते थे।
और उसके बाद में नायब सिंह सैनी बने तो कुछ दिन फिर भी रहे। अभिमन्यु कोसली से टिकट चाह रहे हैं, कह रहे हैं कि राव साहब का आशीर्वाद भी उनके पास है, Rao Inderjit Singh का। हो सकता है, होगा शायद, वो कह रहे हैं तो होगा भी। लेकिन ये ज़रूर है कि कोसली विधानसभा से जो उनका नाता है वो ननसार वाला है, कोसली में उनका अपना कोई गांव गांव नहीं है। अभिमन्यु साहब जो हैं वो रहने वाले हैं झज्जर ज़िले के। उन्होंने खुद भी अपने एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक इंटरव्यू में बताया, हम भी प्रयास करेंगे कभी उनसे मिलने का। हालांकि जब तक वो मुख्यमंत्री कार्यालय निवास में रहे जब तक तो उनसे मुलाकात लोगों की बड़ी कम हुआ करती थी, आगे प्रयास करेंगे। बहुत हनक रही है उनकी भी किसी समय पर मुख्यमंत्री Manohar Lal के होते हुए। अब अभिमन्यु की तैयारी है कोसली को लेकर के। बात यही आ जाती है दोस्तों कि जब जिस विधानसभा क्षेत्र में हमेशा कहा जाता है कि जहां से आप चुनाव लड़ रहे हैं वहां पर आपकी जाति, आपकी पाल, आपकी कास्ट, आपका गांव, आपका समीकरण क्या बनता है। अगर आपकी वहां पर गांव नहीं है, आपका वहां पर पाल नहीं है, आपका अपना वोट नहीं है, तो फिर समस्या तो खड़ी हो जाती है। लेकिन अभिमन्यु कह रहे हैं कि उनकी ननसार है, वो कोसली के गाँवों में पड़े बले खेले कूदे सब कुछ उन्होंने वहाँ किया है। Manohar Lal के बहुत नज़दीकियों में शामिल हैं, इस बात में कोई दो राय नहीं कि जब तक Manohar Lal जी रहे तब तक मैंने आपको बताया कि साए की तरह अंग संग रहा करते थे। अब जब बात आ जाती है कि चुनावी तैयारी, चुनावी वैतरणी पार करने के लिए टिकट, और टिकट के अंदर सबसे बड़ी बाधा वहां पर विधायक भी हैं आजकल, वहां पर फिर आरती राव के लिए Rao Inderjit Singh हैं। अगर Rao Inderjit Singh अड़े तो उस कंडीशन में क्या अभिमन्यु को टिकट दिलवाने में Manohar Lal कामयाब हो जाएंगे? और मेरा यही सवाल था, आपसे फिर दोहरा देता हूं कि Manohar Lal के दो महारथी, दो यदुवंशी नेता जो इस समय मुख्यमंत्री कार्यालय, मुख्यमंत्री निवास की चमक दमक से बाहर गलियों में घूम रहे हैं वोट की दरकार को लेकर के, क्या टिकट लेने में कामयाब हो जाएंगे? अगली चुनावी लड़ाई तो बाद में होगी। कमेंट्स बॉक्स में आप जरूर बताएं कि क्या Rao Inderjit Singh और मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री Manohar Lal, इनके बीच में कौन नेता अपने समर्थक को टिकट दिलवाने में कामयाब होगा? Rao Inderjit Singh की नज़र अपनी बेटी आरती राव के लिए क्या बादशाहपुर पर नंबर वन पर होगी और या फिर कोसली पर? और अगर ऐसा हुआ तो फिर Manohar Lal का कौन सा महारथी पहले चित होगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें desh rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें desh rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।